असलामलेकूम आज हम ग्रेप स्ट्राउ करेंगे तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमने एक मद राइट करनी है मद नहीं होती जो अलिफ मदा के उपर लाइट सी और फिर उसको डबल कर देना है इसके इसे स्टेम ट्रॉप करनी है कर नीचे यूँ ओवल से दूसरी तरफ इसके सेंटर में पहले एक बनाया है ओवल फिर दो बनाने है इसको टू में डिवाइट करना है सेंटर पर एक उन सेंटर से स्टार्ट करके यूँ दूसरा फिर यह जुड़ दूसरा है इनके सेंटर पर एक बनाना है और साइड पर एक बना देना है तरह सबसे पहले वन के ट्रॉप किया और फिर थी ह। इसके ठीक है, अब यह जो 3 ड्रॉव कियां इनके सेंटर में यूँ एक-एक ड्रॉव करेंगे, फिर इनके सेंटर में, साइटस पर एक-एक ड्रॉव करेंगे, फिर यह जो ट्रॉ किया है इनके फॉर के सेंटर में एक एक हो ट्रॉ कर लेंगे यह देखें इनके सेंटर में जो करके फिर इनके साइट्स पर एक है फिर यह जो फाइव ड्रॉ ओगे ना इनके सेंटर में फिर हमने अभी फाइव बन गये है इनके सेंटर पर एक एक बनाना है आप फॉर हमने फाइव बनाए है फाइव के बाद हम फॉर में इसको इनको डिवाइट कर लेंगे आप फॉर के बाद इसको थ्री में भी करके खतम कर सकते हैं यह देखें इस तरह फॉर में किया फिर फॉर के जो बनाएं उनके सेंटर सेंटर में ऐसे हैं इसे हैं इसे हैं ठीक है फिर यूंगर करके इनके सेंटर पर है लाइट लाइट ड्रॉ करना है ताके जब आद में आप रेस करें तो इसली वो रेस हो जाए फिर इसके बाद एक ठीक है इसके बाद हम यहाँ पर इसके यूंगर करके स्ट्रिंग बना देंगे और फिर अब इसको हम ब्लैक पॉइंटर से इसकी आउटलाइन कर दीए अब यह पॉइंटर से हम यहाँ कर लिए इसकी आउटलाइन अब हम इसके पैंसिल वाला रेस कर दिये और इसमें हम लाइट ग्रीन कलर करेंगे जो ग्रेप्स में होता है और आप इसकी स्टेम में ब्राउन कलर भी कर सकते हैं और लाइट ग्रीन भी कर सकते हैं यह देखें ब्राउन कलर भी हम कर सकते हैं और ग्रीन भी कर सकते हैं यह हमारे क्रेप्स कम्टीट होगे इस तरह आप भी अच्छा सा नीटली ड्रॉ कर लें ठीक है ओके अलाहाफिज झाल झाल